हेलो दोस्तों दोस्तों आज की कहानी का नाम है हमारा चुलबुल की पूँछ। चुलबुली चुलबुल को अपनी पूँछ ना भाई, पर क्या दूसरों की पूँछ लगाने से बात बनी? पढ़िए नन्हे चुलबुल की कारस्तानियाँ। तो जानने के लिए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक थी गिलहरी, बड़ी नटखट, बड़ी चंचल, नाम था उसका चुलबुल। कभी फुदक कर पेड़ के ऊपर तो कभी पेड़ के नीचे, कभी दोनों पैरों पर खड़ी होकर छलांगें लगाती तो कभी चिड़ियों के पीछे दौड़ लगाती। एक दिन पेड़ की डाल पर बैठी थी वह, अखरोट खा रही थी। अचानक उसकी निगाह अपनी ही पूंछ पर पड़ी। उसने सोचा, ओहो, यह भी कोई पूंछ है, इतनी हल्की सी कि पता ही नहीं चलता कि पीछे कोई पूंछ भी लगी है। क्या किया जाए? चुलबुल सोच में पड़ गई। बहुत सोच विचार के बाद उसके दिमाग में एक बात आई, क्यों ना डॉक्टर बोम्बो भालू के पास चला जाए। वह डॉक्टर बोम्बो भालू के अस्पताल पहुंची। उनके अस्पताल में विभिन्न जानवरों के पूंछ, टांग, कान अलमारी में सजे हुए थे। जब तक डॉक्टर बोम्बो भालू आते हैं तब तक मैं अपने लिए एक पूंछ चुन ही लेती हूँ, बुलबुल ने मन में सोचा और तरह तरह के पूंछ देखने लगी। काफ़ी सोच विचार के बाद उसे बंदर की पूंछ पसंद आई। जैसे ही डॉक्टर बोम्बो कमरे में आए, चुलबुल उछलकर मेज पर बैठ गई। डॉक्टर दादा, मुझे बंदर की पूंछ लगा दो, उसने चहक कर कहा। डॉक्टर बोम्बो ने अपने चश्मे के ऊपर से देखते हुए पूछा, तुम्हारी अपनी पूंछ को क्या हुआ? मुझे अपनी पूंछ बदलनी है। चुलबुल मछली। अरे भाई, बंदर की पूंछ तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, डॉक्टर बोम्बो ने उसे समझाया। मुझे कुछ नहीं सुनना, बस आप मेरी पूंछ बदल दो, चुलबुल ने जिद की। ठीक है, अगर तुम नहीं मानती तो मैं तुम्हारी पूंछ बदल देता हूँ। डॉक्टर बोम्बो ने नाक पर चश्मा ऊपर खिसकाया। चुलबुल खुश हो गई। डॉक्टर बोम्बो ने उसकी पूंछ निकालकर उसकी जगह बंदर की पूंछ लगा दी। चुलबुल खुशी से झूम उठी, वाह, अब हुई ना कोई बात, मैं भी बंदर भैया की तरह पेड़ पर ऊंची डाल पर अपनी लंबी पूंछ लटका कर बैठूंगी। यूं सोचते हुए बुलबुल चल पड़ी। लेकिन यह क्या, चला क्यों नहीं जा रहा है? शरीर इतना भारी क्यों लग रहा है? चुलबुल थोड़ी सी परेशान हो गई। बड़ी मुश्किल से दरवाजे से बाहर निकली। अपनी भारी पूंछ के साथ चलना उसे बहुत मुश्किल लग रहा था। किसी तरह पूंछ खींच खींच कर वह पेड़ के पास पहुंची। पेड़ पर चढ़कर थोड़ा आराम कर लूँ। सोचते हुए वह पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने लगी, लेकिन यह क्या, वह तो एक इंच भी पेड़ पर नहीं चढ़ पाई। कई बार उसने कोशिश की, पर हर बार वह गिर जाती। आखिर थककर वह बैठ ही गई। नहीं, यह ठीक नहीं है, इसे बदलना पड़ेगा। यह कहते हुए उसने अपनी लंबी पूंछ को हाथ से उठाने की कोशिश की। किसी तरह लड़खड़ाते हुए वह दोबारा डॉक्टर बोम्बो के अस्पताल में पहुंची। डॉक्टर दादा, डॉक्टर दादा, यह पूंछ तो बहुत भारी है, कोई हल्की पूंछ लगा दो, चुलबुल ने थकी हुई आवाज़ में कहा। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था, डॉक्टर बोम्बो ने गुस्से में बोला। गलती हो गई डॉक्टर दादा, आप मुझे बिल्ली की पूंछ लगा दो, चुलबुल ने अपनी गलती मानते हुए सलाह दी। डॉक्टर बोम्बो ने बंदर की पूंछ हटाकर बिल्ली की पूंछ लगा दी। यह पूंछ बंदर की पूंछ से तो हल्की है, सोचते हुए चुलबुल चल पड़ी। पूंछ की अदला बदली में वह अब तक बहुत थक गई थी। वह पास के एक पेड़ के पीछे लेटकर आराम करने लगी। वह बहुत थकी थी, इसीलिए उसे तुरंत नींद आ गई। अचानक जोर की आवाज़ सुनकर उसकी नींद टूटी। अरे बाप रे, एक बड़ा सा कुत्ता उसकी पूंछ देखकर उसे बिल्ली समझकर उसकी ओर दौड़ता चला आ रहा था। चुलबुल भागी, आगे आगे चुलबुल, पीछे पीछे कुत्ता। ओफो, इस पूंछ के साथ तो मैं भाग ही नहीं पा रही हूँ। मेरी अपनी पूंछ कितनी हल्की थी, मैं कितने आराम से भाग सकती थी। चुलबुल अपनी गलती पर पछताने लगी। किसी तरह गिरते पड़ते वह फिर से डॉक्टर बोम्बो के अस्पताल में पहुंची। डॉक्टर दादा, डॉक्टर दादा, मुझे बचाओ, चिल्लाते हुए वह अंदर भागी। कुत्ता बाहर ही खड़ा रह गया। भौ भौ की आवाज़ आती रही। अब क्या हुआ? डॉक्टर बोम्बो ने पूछा। वह कुत्ता मेरे पीछे पड़ गया है, मुझे किसी की पूंछ नहीं चाहिए, आप बस मेरी पूंछ लगा दो, चुलबुल ने जोर से सिर हिलाते हुए कहा। डॉक्टर बोम्बो मुस्कुराते हुए बोले, अब तुम्हें समझ आई है? बिल्ली की पूंछ निकालकर उन्होंने चुलबुल की पूंछ दोबारा लगा दी। अपनी पूंछ पाते ही चुलबुल ने चैन की सांस ली और खुश होकर घर की ओर चल दी। अब उसे कोई परेशानी नहीं थी। उसके होठों पर एक गीत था। अपनी पूंछ सबसे प्यारी, हल्की फुल्की न्यारी न्यारी, उछल कूद कर दौड़ लगाती, लगती नहीं यह मुझको भारी। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि हम जैसे भी हैं, हमें अपने आप को वैसे ही स्वीकारना चाहिए। कभी भी दूसरों को देख के ये इच्छा नहीं रखनी चाहिए कि हम भी काश ऐसे हों। हमें वैसे ही खुश रहना चाहिए जैसे हम हैं, क्योंकि सभी अलग-अलग होते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी?
तो फिर मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद।